Hello friends, this is Doctor Khushboo Tandon from Doctor Khushboo's Vital Care. दोस्तों, अक्सर कई लोगों को कमर के निचले हिस्से में अचानक दर्द होने लगता है। वो इस दर्द को ये सोचकर अनदेखा कर देते हैं कि ऐसा ज़्यादा काम करने या फिर थकान की वजह से हुआ होगा, और यही उनकी सबसे बड़ी भूल साबित होती है। एक्चुअली आम सा लगने वाला ये दर्द साइटिका का हो सकता है। साइटिका में धीरे धीरे कमर के नीचे का पूरा भाग बेकार हो जाता है, लेकिन इस बात से बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि साइटिका की प्रॉब्लम को सही करने के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी और इफ़ेक्टिव मेडिसिन्स हैं, जिनको यूज़ करने से आप अपनी साइटिका की प्रॉब्लम से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको साइटिका और उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बताऊंगी। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट हेल्थ इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। Let's start with today's session. So what is sciatica? Actually sciatica एक सिम्टम है जो साइटिक नर्व में होने वाली समस्या को दर्शाता है। साइटिक नर्व शरीर में मौजूद सबसे बड़ी नर्व है, जो कमर के निचले हिस्से से शुरू होकर कूल्हों से होती हुई आपकी एड़ियों तक जाती है। यही कारण है कि इसमें आने वाली प्रॉब्लम आपके कमर के नीचे के पूरे भाग को इफेक्ट करती है। स्टार्टिंग में आपको सिर्फ कमर में हल्का दर्द महसूस होता है, बाद में ये दर्द बहुत पेनफुल हो जाता है और कमर से धीरे-धीरे आपके कूल्हों और फिर पैरों की तरफ बढ़ने लगता है। इस प्रॉब्लम में कमर के निचले हिस्से में दर्द के अलावा कमजोरी, सुन्नपन या झुंझुनाहट जैसा महसूस हो सकता है। वहीं ये भी पॉसिबिलिटी है कि ये सिम्टम आपको दोनों पैरों की जगह केवल एक पैर में ही महसूस हो। यही कारण है कि सिम्टम होने के बावजूद इसे एक बीमारी के रूप में देखा जाता है। Friends, let's talk about causes of sciatica. Sciatica होने के कारण की बात करें तो इसका मेन रीज़न साइटिक नर्व में प्रॉब्लम या चोट हो सकती है। ऐसा उठने बैठने के गलत तरीके से साइटिक नर्व पर दबाव या फिर किसी एक्सीडेंट के कारण हो सकता है। साइटिका होने के कुछ और भी कारण हैं, जैसे कि स्लिप्ड हर्निएटेड डिस्क यानी निचली रीढ़ के हड्डियों का अव्यवस्थित होना, स्पाइनल स्टेनोसिस यानी रीढ़ की नस से संबंधित एक समस्या, पेरिफॉर्मिस सिंड्रोम ये एक दर्द विकार है जो कूल्हों की पतली मांसपेशियों में होता है, एंड लास्ट is pelvic की चोट या फ्रैक्चर या फिर ट्यूमर। दोस्तों, नॉर्मली 30 से 50 साल की उम्र के बीच इस समस्या के होने की आशंका सबसे ज़्यादा होती है। अब चलिए जानते हैं साइटिका के सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, साइटिका के लक्षण व्यक्ति विशेष आधार पर अलग-अलग हो सकते हैं। कमर, कूल्हों और पैरों में हल्के दर्द का बने रहना, कमर की तुलना में पैरों में अधिक दर्द महसूस होना, किसी एक पैर में ज़्यादा दर्द का महसूस होना, पैरों के साथ पैरों की उंगलियों में दर्द होना, कमर और पैरों में झुंझुनी महसूस होना, और पैरों का बेजान महसूस होना। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि ऐसी कौन सी होम्योपैथिक दवाइयां हैं जिनसे साइटिका के दर्द को सही किया जा सकता है। So first is Colocynthis mother tincture. ये दवा साइटिका के लिए बहुत इफेक्टिव है। साइटिका में पेन किलर के फॉर्म में इसको यूज़ किया जाता है और साइटिक नर्व को खोलने में, उसके कंप्रेशन को कम करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। Next is Arnica montana 200 CH। दोस्तों, ये दवा ब्लड सप्लाई और नर्व सप्लाई को बढ़ाती है, जिससे झुंझुनाहट जैसा जो महसूस होता है, दर्द करता है, उसमें आराम मिलता है। इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। Next is Viscum album 30 CH। दोस्तों, ये दवा sciatica pain में बहुत अच्छा काम करती है। ये साइटिक नर्व को शक्ति प्रदान करती है। आप इसकी दो बूंद डायरेक्टली अपनी टंग पे दिन में तीन बार लें, आपको बहुत फ़ायदा देखने को मिलेगा। Next is doctor Reckeweg R seventy one. R seventy one sciatica drops के नाम से भी जानी जाती है। साइटिका के लिए ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों, इससे नसों में सूजन, दर्द, कमर दर्द सब में आराम आएगा और नसों में ताकत भी आएगी। आपको एक बात का ध्यान ज़रूर रखना है, सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल नहीं करनी है। अपना केस हिस्ट्री और सिम्टम्स डॉक्टर के साथ डिस्कस करना है। डॉक्टर आपके सिम्टम्स के हिसाब से आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे। इसके लिए आप किसी भी नियरेस्ट होम्योपैथिक क्लिनिक में जाकर कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आपको मुझसे कंसल्ट करना है तो उसकी डिटेल मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किए बिना मत जाइएगा। आपकी एक लाइक से हमें बहुत एनकरेजमेंट मिलता है। फिर मिलेंगे हेल्थ रिलेटेड किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching this video.